नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। और सज्जनों, मई के महीने में mesh rashi ke liye किस प्रकार के लक्षण रहेंगे, मई के महीने में क्या सुखद अवसर प्राप्त होंगे, क्या परेशानियां आएंगी, कौन-कौन सी तिथि कैसी कैसी रहने वाली है, ये सब जानकारी हम आपको देने का प्रयास कर रहे हैं। तो सबसे पहले मेष राशि। तो मेष राशि के ऊपर बृहस्पति चल रहे हैं, जो कि 22 अप्रैल को आ गए थे। राहु पहले से चल रहे हैं और यहाँ पर शनि उनके एकादश भाव में हैं, केतु उनके सप्तम भाव में हैं और बाकी जो हर महीने परिवर्तन होने वाले ग्रह हैं वो अपने अपने स्थान में स्थित हैं। तो आइए सबसे पहले बृहस्पति से ही लेते हैं। बृहस्पति लग्न में बैठ करके अच्छे विचार, अच्छी योजना, धार्मिक प्रवृत्ति, घर के अंदर सुखद समाचारों का समावेश करेंगे। और इन बृहस्पति की जो दृष्टि है वो पंचम स्थान में है, तो जो विद्यार्थी हैं, पढ़ने वाले हैं, उनके लिए ये महीना बहुत अच्छा होने वाला है। और इसके साथ साथ जिनके गर्भवती महिलाएं हैं उनके लिए भी अच्छा सुंदर परिणाम देने वाले हैं, या जो है संतान उत्पन्न होने के चांस बनेंगे। और कई बार लोग ये कह दिया करते हैं कि भाई व्यापारियों के लिए ही बताते हैं, मजदूरों के लिए कुछ नहीं बताते, किसी भी जो है हल्के आदमियों के लिए कुछ नहीं बताते। ये सबके लिए है, चाहे कोई अमीर है, गरीब है, जिसका जैसा भी रोजगार है वो उसको उसी के अनुसार उसका मूल्यांकन करें। इन्हीं बृहस्पति की दृष्टि सप्तम स्थान में है, जिनका विवाह अभी पेंडिंग है, संभावना है कि उनका विवाह हो सकता है या उनका संबंध बन सकता है, सगाई संबंध हो सकता है, व्यापार की अच्छी स्थिति रहेगी और धार्मिक यात्राएं होंगी जिनके अंदर बृहस्पति आपके मददगार होंगे। शनि आपके एकादश स्थान के अंदर स्थित है, तो वो अपने मूल त्रिकोण के हैं, तो अतुल और प्रचुर धन की प्राप्ति आपको हो सकती है। इसके साथ साथ यही जो है शनि ढाई वर्ष तक यहाँ पर रहने वाले हैं। राहु आपके लग्न में हैं, तो जहाँ जहाँ बृहस्पति ने अच्छे परिणाम दिए वहाँ वहाँ पर राहु कुछ रुकाव भी पैदा करेगा। इसलिए राहु की शांति करते रहें।
तो आपके जो जितने भी जो कार्य हैं, चाहे वो पढ़ाई का काम है, संतान का काम है, व्यापार का काम है, यात्राओं का काम है, उनके अंदर राहु की अड़चनें समाप्त हो जाएंगी। तो अब चलते हैं पूरे महीने की कौन-कौन सी तिथि आपके लिए कैसी कैसी रहने वाली है। तो सबसे पहले आपको जो एक तारीख है वो पढ़ने वालों के लिए, विद्यार्थियों के लिए, जिनका कोई कहीं पर विशेष इंटरव्यू है, उन लोगों के लिए ये पहली तारीख बहुत बढ़िया रहेगी। दो और तीन तारीख ये आप लोगों के लिए, मेष राशि वालों के लिए थोड़ी सी उलझनों से भरी हुई है। इसके अंदर कोई विवाद हो सकता है, झगड़ा हो सकता है, कहीं चोट लग सकती है, तो उससे आपको बचना चाहिए। चार, पाँच और छः तारीख पूरी राशि वालों के लिए, सबके लिए बढ़िया है, चाहे वो पढ़ने वाला है, चाहे वो व्यापारी है, चाहे वो गृहस्थी है, चाहे वो सन्यासी है, जो भी है, चाहे वो मजदूर है, सबके लिए इसका परिणाम बढ़िया होगा। और सात और आठ तारीख ये आप लोगों के लिए स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं रहेगी। उसके अंदर स्वास्थ्य की कोई परेशानी हो सकती है, स्वास्थ्य नरम गरम हो सकता है, इसलिए उस समय पर अपना संभल करके चलें। कोई भी कार्य बाहर जाने का है तो उसको स्थगित करें। कोई भी नया कार्य सात और आठ तारीख में प्रारंभ ना करें। नौ और दस तारीख, ग्यारह बारह तारीख, तेरह और चौदह तारीख, ये छः दिन आपके लिए कंटिन्यू बहुत बढ़िया है। इन छः दिनों के अंदर सुखद यात्राएं भी होंगी, लाभकारी यात्राएं भी होंगी, राजकीय कार्य भी बनेंगे, व्यापार के कार्य अच्छे रहेंगे, मित्रों दोस्तों से, भाइयों से अच्छा जो है लाभ इसके अंदर आपको प्राप्त होने वाला है। और इसके साथ ही साथ अब आगे के लिए आपको चाहिए कि जो आगे आपकी सत्रह, सोलह और सत्रह तारीख ये खर्चों के लिए ठीक नहीं है, इसके अंदर कोई नुकसान हो सकता है। लेकिन सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस तारीख ये आपके लिए बहुत सुखद जाएगी। घर परिवार के अंदर अच्छा माहौल रहेगा, कोई ना कोई नया मेहमान आने से घर के अंदर, परिवार के अंदर बहुत खुशियां होंगी, धन का प्रवाह आपका बढ़ेगा। और बीस और इक्कीस तारीख जो है ये भी आपके लिए सुखद परिणाम देने वाली है। बाईस और तेईस तारीख में कोई भी नया मित्र बन सकता है, मित्रों से सहयोग की प्राप्ति हो सकती है। लेकिन चौबीस, पच्चीस और छब्बीस तारीख ये थोड़ी सी चिंताजनक रहेगी। इस समय पर पहली बात तो यह है कोई नया कार्य ना करें, कहीं पर जाने आने का कार्यक्रम ना रखें, क्योंकि उस समय पर आपके लिए जो है यात्राएं ठीक नहीं होंगी, नए कार्य के लिए ये समय ठीक नहीं है। कुछ मन के अंदर असंतोष या किसी न किसी प्रकार की परेशानी रह सकती है।
अब 27-28 तारीख ये विद्यार्थियों के लिए बहुत बढ़िया है, किसी भी जगह इंटरव्यू देने वालों के लिए बहुत बढ़िया है। संतान से कोई अच्छा समाचार मिल सकता है, खुशखबरी मिल सकती है, संतान से खुशी की प्राप्ति हो सकती है। लेकिन 29, 30, 31 तारीख ये आपके लिए ठीक नहीं रहेंगी। तो ये आपको मेष राशि वालों का मई का महीना कैसा जाएगा ये हमने आपको बताया। बाकी आपको और कुछ जानकारी की आवश्यकता है जन्मपत्री के संबंधित, वास्तु से संबंधित हो तो इन नंबरों से आप संपर्क करें, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लें। और एक बात का विशेष ध्यान रखें, कार्यालय की सेवाएं हैं, उन सेवाओं को अर्पण करके आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.